शुरू करते दोस्तों हमारी आज की काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ सीरीज। आज की सीरीज में बड़ी अमेजिंग खबरें निकल कर आ रही हैं। bullet train की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आई है। अब तो यहाँ पर रेलवे मंत्री जी अश्विनी वैष्णव जी खुद जापान जा रहे हैं और जो भी मसला है bullet train से रिलेटेड, ये लग रहा है कि अब सॉल्व कर कर ही वापस आएंगे। इंडियन नेवी की तरफ से भी बड़ी अपडेट आई है। German Submarine अब भारत में बनने जा रही है, आखिर क्यों, हम आगे जानेंगे। America अपनी पावर Middle East में अब तेजी से बढ़ाना लग चुका है। यहाँ पर अब एक बहुत बड़ा खतरा आने वाला है इसराइल की तरफ से। आखिर क्या वो खतरा है जिसने America को भी इतना पैनिक कर दिया है, हम जानेंगे। ब्राजील की one of the biggest giant company Embraer, इन्होंने अब भारत को प्रॉमिस किया है high serviceability for C three ninety M India aircraft, और इसके साथ ही इन्होंने काफ़ी कुछ वादे भी किए हैं, वो हम आगे इस वीडियो में जानेंगे। make in india ने तो कमाल ही कर दिया है। आज के समय में आईफोन की मैन्युफैक्चरिंग से लेकर तमाम सारी चीज़ें मैन्युफैक्चर हो रही हैं। मैन्युफैक्चरिंग का 17% हमारी जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है और डिफेंस ने तो नया रिकॉर्ड डाल दिया है एक्सपोर्ट के मामले में। 10 साल पहले ये केवल 500-600 करोड़ रहता था, अब ये 21 टाइम्स इंक्रीज हो चुका है टू 23,000 करोड़ रुपीस। और फाइनली हम जानेंगे कि कैसे भारत के पास जो पुरानी फ्लीट है 2500 टी सेवेंटी टू टैंक्स की इतनी विशालकाय फ्लीट, अब यहाँ पर भारत के खुद एक्सपर्ट्स, डिफेंस एक्सपर्ट्स वार्न करने लग गए कि आप गलती बिल्कुल मत करना, ये गलत हाथों में लग सकते हैं और कैसे इसका दुरुपयोग होगा हम आगे आपको इस वीडियो में बताएंगे। सो काफ़ी इंटरेस्टिंग आज की सीरीज होगी, इसलिए प्लीज़ आप एंड तक देखिएगा। और साथ ही में अगर आप चैनल पर नए हैं, आपको ऐसी सीरीज पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमको सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। सो बढ़ते पहली खबर की तरफ से आ रही है Railway Minister अश्विनी वैष्णव जी की तरफ से। bullet train से जुड़े जितने भी प्रॉब्लम्स हैं ना, अब लग रहा है कि ऑफिशियल विजिट, ये जो 3 दिन का दौरा इन्होंने डिसाइड किया है जापान का, तो अब Railway Minister अश्विनी वैष्णव जी सारा कुछ सॉर्ट आउट करके ही आएंगे। यहाँ पर बताया जा रहा है कि 215 किलोमीटर्स के वायडक्ट कंप्लीट हो चुके हैं ऑफ 508 किलोमीटर डिस्टेंस। यहाँ पर सबसे बड़ा deadlock है सबसे पहले तो rolling stock, जो कि जापान का प्रॉब्लम है, और दूसरा है signalling system, जो ये देना नहीं चाहते हैं हमारी कंपनीज को। कह रहे हैं कि बस जापानीज कंपनीज, जापानीज सप्लायर्स ही इसमें भाग ले सकते हैं। आपको बता दें कि bullet train भले ही माना कि काफ़ी ज़्यादा टेक्निकली एडवांस्ड ये सिस्टम है, लेकिन हमारे भारत के भी सप्लायर्स इसमें कुछ सप्लाई कर सकते हैं अपने कंपोनेंट्स, बट जापान को चाहिए कि नहीं, हमारा ही signalling system use कीजिए और हमारे ही जापानीज bullet train के सप्लायर्स को यूज़ कीजिए। और इनके पास तो कॉम्पिटिटर्स है भी नहीं ज़्यादा, बस दो ही है, एक है हिटाची और दूसरा है कावासाकी, जिसे लेकर भारत पूरी तरह से परेशान है क्योंकि इन्होंने तो मोनोपोली बना दी है, हायर प्राइस कोट किया है। वैसे तो इस पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्ट 1.08 लाख करोड़ रुपीस बताई जा रही थी, लेकिन आप जानकर शौक रह जाओगे अभी तक पु-, आधा काम हुआ भी नहीं है। 60,000 करोड़ रुपीस से ज़्यादा का खर्चा आ चुका है और इसमें तो अब तक हमने bullet train के सेट्स भी परचेज नहीं किए और signalling सिस्टम भी लगाना शुरू नहीं किया है। ऐसे में आप जानकर शॉक मत होना, ये कॉस्ट और ज़्यादा इंक्रीज होने वाली है। सो इन्हीं सारे इश्यूज़ को सॉर्ट आउट करने के लिए रेल मंत्री जी ने अब तीन दिन का दौरा डिसाइड किया है जापान का, लेकिन साइड बाय साइड भारत की ही कंपनीज यहाँ पर 260 से लेकर 280 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार वाली bullet train भी डिज़ाइन करने का काम यहाँ पर शुरू हो चुका है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि ये स्टैंडर्ड गेज की है और हमारे पास एक्सपर्टीज़ है ब्रॉड गेज के ट्रैक्स बनाने की। सो एक तो स्टैंडर्ड गेज और ऊपर से इतनी हाई स्पीड में बढ़ाना वाकई में एक बहुत ही बड़ा चैलेंज हमारे लिए होगा। लेकिन देखने लायक होगा कि भारत के इंजीनियर्स और साइंटिस्ट की टीम कैसे देश की पहली bullet train बनाती है। बढ़ते हमारे अगली खबर की तरफ से तो Indian Navy के पास से आ रही है। आपको पता ही होगा कि ये सबमरीन खरीदना चाहते थे और जर्मन और स्पेनिश इन दोनों ने अपनी अपनी सबमरीन्स दिखाई थी और साथ ही में Local Manufacturing भी कहा था। लेकिन अब Indian Navy ने जो ट्रैक रिकॉर्ड देखा है German Submarine का ड्यूरिंग टेस्ट ट्रायल्स और बाकी के ट्रायल्स के दौरान, ये तो बहुत ज़्यादा इंप्रेस ही हो गए। और अब मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड और इनकी पार्टनरशिप हो चुकी है इस German company Thyssen Krupp marine systems के साथ। ये दोनों मिलकर भारत में अपनी Local Manufacturing यूनिट डालेंगे और इस तरह की काफ़ी अत्याधुनिक एआईपी सिस्टम से lace, that means air independent propulsion system, ये सबमरीन अब भारत में मैन्युफैक्चर शुरू कर दिया जाएगा 2026 से। ये कोई छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। हमारी पहली सबमरीन ही निकलते निकलते इसको सात साल का समय लग जाएगा from the date of contract signing. So ये काफ़ी लंबा समय है, लेकिन हमको मिलेगी state of the art sensors, weapon से लैस बहुत ही ज़्यादा स्टेल्थी एडवांस्ड सबमरीन्स जो Indian Navy के बेड़े में शामिल हो जाएगी। हमारी अगली खबर America की तरफ से आ रही है। हाल ही में अचानक से इन्होंने अपनी Middle ईस्ट में फ्लीट्स को बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। काफ़ी खतरनाक फाइटर जेट्स इन्होंने सप्लाई करना स्टार्ट कर दिए, जिसमें F fifteen E Strike Eagle, F sixteen, A ten और F twenty two fighter jets के स्क्वाड्रन्स शामिल है। इसके अलावा लगभग forty thousand American troops Middle East में आज के समय में डिप्लॉय है। लेकिन यहाँ पर आखिर में America इतना ज़्यादा पैनिक क्यों हो रहा है? तो आपको बता दें कि हाल ही में जो रिसेंटली इतनी ज़्यादा कंट्रोवर्सीज हुई है, एक के बाद एक, लेबनान अटैक के बाद and then killing of Hezbollah leader, इसने तो America को पैनिक कर दिया है कि अब Middle ईस्ट में बहुत बड़ा जंग होने वाला है और इसराइल शायद विक्टिम हो सकता है। तो ये सबसे पहले तो अपनी फ्लीट्स को भी Middle ईस्ट में प्रोटेक्ट करना चाहता है और साथ ही में इसराइल को भी प्रोटेक्ट करना चाहता है in case of any future invasion, जो कि मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर प्रेडिक्ट किया जा रहा है। हमारी अगली खबर एम्ब्रेयर की तरफ से आ रही है, जो कि ब्राज़ील की one of the biggest giant company है। इन्होंने भारत को अब प्रॉमिस ही कर दिया है कि आप सर्विसेबिलिटी की चिंता मत कीजिए, सी थ्री नाइन्टी एम इस एयरक्राफ्ट को हम भारत में मैन्युफैक्चर करेंगे और साथ ही में आपको चाहिए तो हम ग्लोबल सप्लाई चेन भारत में डेवलप कर देंगे, सो that in case अगर प्रॉब्लम आता है सर्विस पार्ट्स और बाकी के स्पेयर पार्ट्स से जुड़ा तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर आपके पास ही आपके देश में सारे सप्लायर्स हम डेवलप करा कर दे देंगे। ब्राज़ील वैसे तो केवल six C three ninety M aircraft को ही ऑपरेट करता है, लेकिन रिमार्केबल सर्विसेबिलिटी लेवल है इनका ऑफ 97%, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा है। और अगर भारत तो 60 इस तरह के एयरक्राफ्ट को प्रोक्योर करना चाहता है, अगर भारत ने इनको ये ऑर्डर दे दिया, इनके लिए भारत सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंट्री बन जाएगा with 60 aircraft rather than Brazil just 6 aircraft. So ये एक गेम चेंजर मूव साबित होगा इस ब्राज़ीलियन कंपनी के लिए। हमारी अगली खबर make in India इनिशिएटिव से आ रही है। ये इतना बड़ा सक्सेस हुआ कि आज के समय में लेटेस्ट वर्जन ऑफ आईफोन्स भारत में मैन्युफैक्चर किए जा रहे हैं और पूरे मैन्युफैक्चरिंग का 17% हिस्सा हमारी जीडीपी में जाता है। सो मैन्युफैक्चरिंग एक बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल अब हमारे लिए बन चुका है। इसके साथ ही डिफेंस में तो एक और नया कमाल कर दिया है। हमारा 10 साल पहले से कंपेयर किया जाए एक्सपोर्ट के मामले में तो कितना ही होता था, 500-600 करोड़ रुपीस का एक्सपोर्ट ही हम करते थे 10 साल पहले, लेकिन आज हम तेईस हज़ार करोड़ रुपीस का एक्सपोर्ट कर रहे हैं, जो कि 21 टाइम्स हायर है compare to any previous year. So ये रिकॉर्ड, ये जो काम है make in India की वजह से ही हो पाया है और पीएलआई स्कीम का ही कमाल है। सो, ये थी हमारी आज की धमाकेदार न्यूज़ सीरीज bullet train से लेके डिफेंस इक्विपमेंट्स तक। आई होप कि आपको ये सीरीज़ में मज़ा आया हो और अगर हाँ तो प्लीज़ हमको एक लाइक करना मत भूलिएगा, ऐसे ही अपना छोटा सा सपोर्ट दिखाने के लिए।